हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं हरबीर सिंह, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आज आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट खबरें लेकर आया हूं, तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। साथियों, जैसा कि काफ़ी साथियों ने, काफ़ी कैंडिडेट्स ने Dsssb का एग्ज़ाम दिया है, लेकिन एक चौंकाने वाली बात मेरे सामने अभी आ रही है। काफ़ी साथियों ने दावा किया है कि उनके मार्क्स कम हुए हैं। Mcd prt के अलावा भी काफ़ी एग्जाम्स में उनके जो मार्क्स हैं वो कम हुए हैं। ऐसा ही कुछ स्पेशल के बारे में बताया गया। जो स्पेशल एजुकेशन टीचर और स्पेशल एजुकेटर्स हैं उनके एग्जाम में भी बताया गया कि उनके मार्क्स पहले की तुलना कम हुए हैं। मतलब पहले ज़्यादा थे आंसर की के हिसाब से, लेकिन उनके मार्क्स बाद में कम कर लिए गए। और, और भी ऐसे काफ़ी एग्जाम्स हैं जिनमें बताया जा रहा है कि उनके मार्क्स कम हुए हैं। अगर ये होता है तो बहुत गलत है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि अगर ऐसा हुआ है तो क्या प्रूफ है? ये बहुत बड़ी बात है कि क्या प्रूफ है। सबसे पहले जो एग्जाम होते हैं, आप कहीं एग्जाम देते हैं तो ओएमआर सीट दी जाती है, कुछ जगह कार्बन कॉपी दी जाती है। सबसे पहले ये हमारा राइट है, हक है कि हमें ये चीजें दी जाएं। लेकिन ये बहुत गलत है कि ऐसा नहीं होता है, ये चीजें प्रोवाइड नहीं की जाती हैं। और ओएमआर तो सबसे पहले प्रोवाइड करनी चाहिए, आंसर की के साथ ओएमआर दी जाए। अभी मैं आपको कुछ बता देता हूं। कैंडिडेट्स ने एग्जाम दिया था तो एग्जाम में ये जो वहां, अ, टीचर थे उन्होंने क्या कहा कि आप जो ये पेपर है, जो क्वेश्चन आप कर रहे हैं, तो क्वेश्चन पेपर पे मार्क ना करें कि आपने कौन सा क्वेश्चन किया है। चलो ठीक है, मान ली हमने, लेकिन ओएमआर सीट हमें दी नहीं जाती, जो कैंडिडेट्स हैं ओएमआर सीट दी नहीं जाती, तो उन्हें कैसे पता चलेगा कि वो क्वेश्चन कौन सा करके आए हैं? सबसे बड़ी बात ये, और ये बहुत ही गलत बात है। ओएमआर सीट बिल्कुल मिलनी चाहिए, क्योंकि जिस हिसाब से काम हो रहा है तो इस हिसाब से ओएमआर सीट बिल्कुल मिलनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं, ऑनलाइन एग्जाम हुए थे। चलो, जो ऑफलाइन एग्जाम थे उसमें कैंडिडेट्स ने टिक लगा लिया होगा तो ठीक है, हालांकि मना किया गया था टिक के लिए, बहुत जगह मना किया गया था, लेकिन ऑनलाइन वाले एग्जाम की हम बात करते हैं। ऑनलाइन एग्जाम हुआ, 200 क्वेश्चन कैंडिडेट्स करके आए। इसके बाद क्या हुआ, उनकी आंसर की आई, ओएमआर सीट नहीं आई। क्या 200 के 200 क्वेश्चन कोई याद रख सकता है? उसमें क्या होता है कि एक बार मान के चलो किसी ने क्वेश्चन किए और उसे लग रहा है कि ये क्वेश्चन मैंने सही किया, लेकिन फिर भी डाउट रहता है कि यार मैंने हो सकता है कि ये ऑप्शन भर दिया हो। तो ये बहुत गलत चीज है। और फिर उनकी आंसर की आ रही है, फिर चैलेंज करो। चैलेंज किससे करें, ये पता तो हो कि कौन सा क्वेश्चन किया है। और ऐसा नहीं, हमारे यहाँ पे बहुत सारे ऐसे बुद्धिजीवी भी हैं जो इन बातों का बहुत विरोध करते हैं, क्योंकि होता क्या है कि जब प्रसाद मिलता है फ्री में तो उनको ये चीज़ें बहुत बुरी लगती हैं। तो साथियों, यही रिक्वेस्ट करता हूं कि ये सारी चीज़ें गलत हैं। साथियों, अब जो भी कुछ हो, लेकिन बाद में मांगे ये रखेंगे कि ओएमआर सीट जरूर दी जाए, ऑनलाइन एग्जाम होता है उसकी भी ओएमआर सीट डाली जाए कि हमने क्या किया है, मतलब कोई प्रूफ होना चाहिए जिसके हिसाब से हम आगे जा सकें। सबसे बड़ी बात क्या होती है, मैं ये नहीं कह रहा कि Dsssb ने मतलब जो बच्चे बोल रहे थे और अलग एग्जाम के कि हमारे मार्क्स कम किए, मैं ये नहीं कह रहा कि D, Dsssb ने कुछ किया है ऐसा, लेकिन बच्चे बोल रहे हैं तो उनको ओएमआर सीट देनी चाहिए। अगर वो जेन्युइन है तो उन्हें ओएमआर सीट प्रोवाइड करनी चाहिए, जिससे ये मैटर क्रिएट ही ना हो। तो साथियों, बहुत गलत चीज़ है। तो उम्मीद यही है कि आगे हम जो भी कुछ होगा, आगे न्यू वैकेंसीज आएंगी, जो भी कुछ होगा तो उसमें ये मांगे जरूर रखेंगे। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।